बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि pixellab में text का जो कलर है ना वो कैसे सिलेक्ट करना है और background जो है वो कैसे ऐड करना है और उस पर स्टिकर्स जो हैं आपने कैसे ऐड करने हैं। तो चलते हैं pixellab application पे। ओपन करें एप्लीकेशन को और सबसे पहला काम जो आपने करना है वो थंबनेल का साइज़ सिलेक्ट करना है। अपर राइट साइड पे आपको थ्री डॉट नज़र आ रहे होंगे कॉर्नर में, यहाँ पे येलो सर्कल में इस पर क्लिक करेंगे और इमेज साइज़ का ऑप्शन आपको नज़र आएगा। ग्रीन एरो पॉइंट कर रहा है जहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको रेशियो शो हो जाएगी। वहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे यूट्यूब थंबनेल, ये ग्रीन एरो पॉइंट कर रहा है और ओके कर देंगे। ये देखें यहाँ पे आपको ये आपका थंबनेल का जो साइज़ है ना वो सिलेक्ट हो गया। अब आपने कलर के लिए सिलेक्ट करना है। ये वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये तीन चार ऑप्शंस जो रेक्टेंगल, ब्लू रेक्टेंगल में आपको नज़र आ रही हैं, वन बाय वन इन पे क्लिक करेंगे और आपने जो कॉम्बिनेशन एडजस्ट करना है अपने थंबनेल के लिए वो सिलेक्ट करेंगे। पिछली वीडियो में भी हमने ये डिस्कस किया है बट ये आ, लास्ट स्टेप पे चला गया था तो इसको हमने सेकंड स्टेप पे करना है। यहाँ से एक अच्छा सा सोबर सा कलर सिलेक्ट करें जो मतलब अच्छा लगे। रेड सर्कल में टिक का निशान है उस पर क्लिक करेंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे। तो मैंने जो सिलेक्ट किया वो ये वाला किया था सिलेक्ट। मैंने जो मतलब pixellab की एप्लीकेशन का अपना जो इंटरफेस का कलर है ना ये उसके साथ जा रहा था। थोड़ा background डार्क मैंने कर लिया और मतलब इस तरह का मैंने सिलेक्ट कर लिया। तो उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन जो आती है ना वो है आ, ये स्टिकर्स की। ये येलो सर्कल में आपको नज़र आ रहा होगा लेफ़्ट साइड पे स्टिकर की ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे और ये सारे स्टिकर्स आपके सामने ओपन हो गए। ये देखें येलो एरो से आपको पॉइंट हो रहा होगा, आप इस पे क्लिक करते जाएंगे और स्टिकर्स चेंज होते जाएंगे। अब आप ख़ुद सिलेक्ट करें कि आपने आपको थंबनेल के अकॉर्डिंग कौन सा स्टिकर चाहिए। वैसे यहाँ से यूजुअली हम स्टिकर्स ऐड नहीं करते, लेकिन फिर भी कभी आपको जल्दी हो तो आप यहाँ से कोई एक स्टिकर
यहाँ से पिक करें और उसका कलर चेंज करके तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। वैसे यहाँ से मतलब यूजुअली नहीं करते होते हम। और ये इमोजी है और आप अगर इसका कलर चेंज करें, यहाँ पे कलर वाली ऑप्शन पे क्लिक करके इनेबल करें, देखें ये बिल्कुल ही रेड हो गया। तो ये नहीं हो सकता इस तरह। साथ ओपेसिटी है, अगर ओपेसिटी वाला कम ज़्यादा करें तो शायद चल जाए, लेकिन stroke वाली ऑप्शन भी आप ट्राई कर सकते हैं कि अगर साइड पे उसका स्ट्रोक विड्थ कम ज़्यादा करके देखें कि अगर अच्छा लगता है तो। तो ये वाला स्टिकर हमें नहीं चाहिए, इसको डिलीट करते हैं। डिलीट की दो ऑप्शंस हैं, आप अपर और लोअर साइड से भी डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है इसका एरो। एरो यहाँ पे देखें कितने सारे एरोज़ हैं, उसकी विड्थ है, उसका स्ट्रोक है, उसका कलर है, तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं अगर एरो सिलेक्ट करना है तो। ये जो बहुत ज़्यादा जिसमें ऑप्शंस है ना, इस पे हम एक और अलग से वीडियो बनाएंगे ताकि इसकी सारी एक एक ऑप्शन जो है ना वो आपको समझ आ जाए। अपने थंबनेल पे कोई भी ऐसा जैसा मतलब कोई टॉपिक है आपका, आप उस पे फोकस करना चाहते हैं या आप अपनी ऑडियंस की अटेंशन किसी ऐसी लाइन की तरफ करवाना चाहते हैं, तो आप इस एरो को, इन एरो को यानी कि इस्तेमाल कर सकते हैं पॉइंट करने के लिए।
Gradient कलर को देखते हैं कि ग्रेडियंट कलर अगर सिलेक्ट करें तो वो एरो कैसा लगता है उसमें। तो एक एक करके आपने सारे कलर को सिलेक्ट करके इसी तरह देखना है कि कौन सा अच्छा लग रहा है। सिंगल कलर पे अगर देखें तो सिंगल कलर कैसा लगेगा, इसमें भी जो कलर हैं वो सारे यानी कि background के अकॉर्डिंग ये येलो वाला जो एरो है ना ये ज़्यादा इस पे उठ रहा है, ठीक है। उसके बाद stroke ट्राई करके देखें, अगर stroke ऐड करें तो फिर उस पर कैसा जो है एरो लगता है। और फिर दोबारा gradient कलर पे सिलेक्ट करके देखा कि कौन सा अच्छा लगेगा। तो इसी तरह आपने हिट एंड ट्रायल से ही हम सीखते हैं। हो सकता है पहली बार में आप बनाएं तो अच्छा ना बने थंबनेल, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं। अच्छा, उसके बाद इसको बैक किया मैंने तो ये कैंसिल का ऑप्शन आ रहा था, मैंने कैंसिल करके इसको डिलीट कर दिया, ठीक है। वैसे ओके भी कर सकते हैं आप, लेकिन मैंने इस तरह किया था। हाँ जी, उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है हमारे पास text की। ए पे क्लिक किया और text सिलेक्ट किया।
हाँ जी, उसके बाद आपको एक पेंसिल का निशान नज़र आएगा और आपने उस पर क्लिक करना है। ये देखिए रेड सर्कल में, और एडिट करके तो फिर आपने text जो भी टाइप करना है वो टाइप करके, और यहाँ पे क्रॉस बना हुआ है उससे आपने डिलीट कर लेना है न्यू text, और जो भी टाइप करना है वो टाइप करके येलो सर्कल आपको नज़र आ रहा होगा, ओके कर देंगे, ठीक है। उसके बाद text का साइज़ जो है वो एडजस्ट करेंगे और जहाँ पे आप अपने आपने उसको पूरे थंबनेल पे एडजस्ट करना है वो एडजस्ट करेंगे। येलो सर्कल में टिक का निशान नज़र आ रहा होगा, वहाँ से ओके करेंगे। और जो वाला फ़ॉन्ट का स्टाइल है वो आपने सिलेक्ट करना है। मैं हमेशा यही वाला सिलेक्ट करती हूँ तो मैंने इसी को सिलेक्ट करके ओके कर दिया। उसके बाद आपने बोल्ड वाला अगर आप चाहते हैं text तो आप उस पर भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद आपने कलर पे सिलेक्ट करना है और देखना है कि कौन सा कलर ऐड करना है, stroke कौन सा ऐड करना है। ये सारी जो है ना ऑप्शंस आपने इसी तरह हर स्टेप में करनी है जब भी आपने जो भी टाइप करना है। प्लस का निशान नज़र आ रहा होगा यहाँ पे, उस पर क्लिक करेंगे और अगर आपने ख़ुद से कोई कलर इसका ऐड करना है तो यहाँ पे ये देखें आप इसको बैकवर्ड मूव करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं। डार्क कलर जो है ये देखें मैं इसकी तरफ जा रही हूँ बैकवर्ड, और यहाँ पे थोड़ा सा ये मतलब इस तरह का डिज़ाइन वाला हो गया background जो है इसका stroke यानी कि जो है। तो ये आप पे है कि आपने कौन सा कलर सिलेक्ट करना है। अगर मैं इसको बहुत लाइट की तरफ लेके जाती हूँ तो ये देखें stroke जो है बहुत लाइट कलर का हो जाएगा। तो ये अच्छा नहीं लग रहा था इस text के साथ, तो मैंने इसको वापस जो है कर दिया और जो है मतलब stroke का दूसरा वाला कलर जो है उसको भी मैंने चेंज कर दिया। तो इस तरह आपने जो है ना stroke का कलर सिलेक्ट करना है। तो ये वाला अच्छा लग रहा था, मैंने इस पर ओके कर दिया।
अगला जो स्टेप है ना उसमें stroke की विड्थ देखनी है कि देखिए आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा मैं इसको कम ज़्यादा कर रही हूँ। stroke की विड्थ जो अच्छी लगती है आपने वो सिलेक्ट कर लेनी है।
आप न्यू text पे फिर सिलेक्ट किया और दूसरा जो आपने ऐड करना है पेंसिल के निशान पे क्लिक करके आप उसको डिलीट करेंगे और फिर उसी तरह टाइप करेंगे जिस तरह आपने पहले टाइप किया है। और यहाँ पे जो है ना आप कैंसिल भी कर सकते हैं,
यानी कि अगर आपने text नहीं टाइप करना तो आप उसको कैंसिल कर दें। अगले स्टेप पे मैंने ये किया कि पहले टाइप करने से पहले मैंने text का ना कलर सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे कलर वाली ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और कलर सिलेक्ट करेंगे। वैसे आप पहले टाइप भी कर सकते हैं और कलर बाद में सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ग्रेडियंट कलर वाली ऑप्शन सिलेक्ट की है और ग्रेडियंट में देखते हैं कि कौन सा वाला जो कलर है ना वो अच्छा लग रहा है इस background पे। तो मैं वन बाय वन सारा सिलेक्ट करके देख रही थी कि कौन सा अच्छा लग रहा था, लेकिन कोई भी कलर जो है ना वो उठ नहीं रहा था इस पर। इस वाले background के अकॉर्डिंग वैसे इस पे ना ऑरेंज कलर जो है ना वो मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा था, वाइब्रेंट लग रहा था। यानी कि जब आप कलर सिलेक्ट कर लें तो येलो सर्कल में टिक का निशान है उस पर क्लिक करके उसको ओके कर दें। अब इसके फ़ॉन्ट का स्टाइल जो है हम सिलेक्ट करते हैं। मैंने इस दफ़ा जो है ना थोड़ा डिफरेंट सिलेक्ट कर लिया ताकि थोड़ा डिफरेंट हो जाए, ठीक है। और रेड एरो के साथ आपको शो हो रहा होगा जो मैंने सिलेक्ट किया है। और इसमें आप इसको बोल्ड वाली ऑप्शन भी है वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब जो है ना हम देखते हैं कि कौन सा वाला कलर जो है ना वो इस पे सूट करेगा इस background पे। तो ये ऑरेंज वाला जो है ना ये बेहतर लगेगा। वन बाय वन सारे देखते जाएं और सिलेक्ट कर लें। अच्छा, अब न्यू text वाली जो ऑप्शन है ना इसको हम देखते हैं। जब सिलेक्ट हो गया कलर तो उसके बाद जब हम पेंसिल वाला जो निशान है उस पर क्लिक करेंगे, क्रॉस से सारा न्यू text वाला रिमूव करेंगे और जो टाइप करना है हम वो टाइप करके तो उसको एडजस्ट करेंगे। तो gradient colours जो है उसके बारे में था ये, तो हमने ग्रेडियंट कलर जो है वो टाइप किया और उसको एडजस्ट किया।
अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन जो है ना वो पैडलिंग की है। पैडलिंग जो है ना उसका फ़ायदा तब होगा जब आप कोई background सिलेक्ट करेंगे, text के background, ठीक है। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि एक background हो जिसको आप कॉर्नर तक जो है ना एक्सटेंड करें। तो इसके लिए हम सबसे पहले background सिलेक्ट करते हैं और background का कलर सिलेक्ट करते हैं कि कौन सा कलर सिलेक्ट करें इस text के अकॉर्डिंग background का भी कलर होगा, ठीक है। एनेबल करेंगे और background का कलर सिलेक्ट करेंगे तो ये वाइट जो है ना ये इस पे ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और अब यहाँ से इसको एक्सटेंड करेंगे लाइक राइट साइड पे और लेफ़्ट साइड पे, ये देखें एरोज़ के साथ आपको शो हो रहा होगा। जब पैडलिंग हो जाए इसकी और आप एक्सटेंड कर लें background को, तो उसके बाद आप text का जो है ना stroke सिलेक्ट करें और उसको एनेबल करें और कौन सा कलर सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करें। stroke की विड्थ को आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद प्लस के निशान पे क्लिक करके आप देखें कि आपने ख़ुद से कौन सा कलर सिलेक्ट करना चाह रहे हैं। अगर आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर लें। उसके बाद जो ऑप्शन आती है शेडो की, उसको एनेबल करें, सिलेक्ट करें और एनेबल करें और फिर उसके बाद उसको कम या ज़्यादा करें। इसमें और भी बहुत सारी बॉटम पे बहुत सारी और भी ऑप्शंस हैं। आप यहाँ से भी देख सकते हैं कि आपने शेडो वाले ऑप्शंस को कैसे यूज़ करना है। और उसका भी कलर होता है शेडो का भी, वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं वन बाय वन कि कौन सा शेडो का कलर जो है ना वो आपके text के साथ जा रहा है। तो आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पे जब कलर अप्लाई हो रहा है तो वो शो भी हो रहा है इसकी बाउंड्री पे, यानी कि जो आपने text उसको कम ज़्यादा कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि उस पर पता चल रहा है कि हाँ शेडो जो है ना वो शो हो रहा है text का।
अच्छा, रेड सर्कल में आपको इनर शेडो नज़र आ रहा होगा, उसको एनेबल करें और उसका रेडियस जो है वो देखें कि कम ज़्यादा कैसे करना है, कितना करना है। और इसके जो कलर शो हो रहे हैं उनको भी सिलेक्ट करना है और जो कलर अच्छा लगेगा और उसका रेडियस कितना रखना है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद इसको ओके किया। नेक्स्ट ऑप्शन है three D shadow. Yellow circle में आपको नज़र आ रही होगी, इस पे क्लिक करेंगे, एनेबल करेंगे और इसको देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से कलर्स जो हैं वो इस पे अप्लाई करें तो अच्छे लगेंगे।
उसके बाद आपने अपने चैनल का नाम अगर ऐड करना है तो आप प्लस वाले निशान पे क्लिक करें, रेड सर्कल में आपको नज़र आ रहा होगा और आपका वहाँ से न्यू text जो है ना वो सिलेक्ट हो जाएगा और आप उस पे अपना जो चैनल का नाम लिखेंगे और उसके बाद आप
उस ये वही प्रोसीजर है जो हमने पहले किया है। क्रॉस से आप न्यू टेक्स्ट को डिलीट करेंगे और अपने चैनल का नाम लिखेंगे और उसके बाद आप जो टेक्स्ट का स्टाइल है वो सिलेक्ट करेंगे। और मैंने एक ही स्टाइल रखा हुआ है, मैं उसी में अपने चैनल का नाम लिखती हूँ, तो मैंने वही सिलेक्ट किया है यहाँ से। और फिर उसको एडजस्ट करेंगे कि कहाँ पे एडजस्ट करना है, ठीक है। जो भी आपने टेक्स्ट अपने थंबनेल पे ऐड किया है आप उसको मूव करके अप डाउन देख सकते हैं कि आपने कहाँ पे उसको एडजस्ट करना है, चैनल का नेम कहाँ पे एडजस्ट करना है, ठीक है। ये आपने एडजस्टमेंट खुद करनी है। तो उसके बाद ये जो ऊपर प्लस का निशान नज़र आ रहा है, आप इसको भी सिलेक्ट करके जो है ना अपना स्टिकर्स वगैरह यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। ये यहाँ पे ऑप्शंस नज़र आ रही होंगी आपको, टेक्स्ट है, ठीक है, उसके बाद करंट डेट है, उसके बाद ये स्टिकर्स वाली ऑप्शन आपको ग्रीन एरो के साथ पॉइंट, ग्रीन एरो पॉइंट कर रहा है उस पर, और ये डाउनवर्ड आपको सारे स्टिकर्स नज़र आ गए हैं। आप यहाँ से जो भी स्टिकर सिलेक्ट करना है उसको सिलेक्ट करें और टिक पे क्लिक करें और उसको ओके करें। और उसके बाद जो आपने कलर चेंज करना है, अगर आप कलर भी चेंज करना चाहते हैं अपने स्टिकर्स का तो वो भी हो सकता है। अगर वो अच्छा लगता है तो आप उसको सिलेक्ट कर लें, ठीक है। और उसके बाद ये मैंने कलर वाली ऑप्शन पे क्लिक किया, उसको एनेबल किया और वन बाय वन देखते हैं कि कौन सा कलर स्टार पे सूट करता है, ठीक है। वैसे तो स्टार का एक ही कलर होता है, लेकिन हम जो है ना स्टार्स का कलर भी चेंज कर देते हैं, क्या बात है। तो आपके थंबनेल के कलर के अकॉर्डिंग कौन सा स्टार अच्छा लगेगा आपने वो सिलेक्ट करना है। वैसे दो कलर अच्छे लग सकते हैं यहाँ पे, येलो या फिर ऑरेंज कलर जो है सूट कर सकता है। तो हम देखते हैं कौन सा अच्छा लगता है, वो हम वो सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये वही प्रोसीजर है, यानी कि आपने हर टेक्स्ट पे, हर आपने stroke पे कलर सिलेक्ट करना है, उसको सेट करना है और उसको ओके करना है। यानी कि हर एक टेक्स्ट के लिए एक ही प्रोसीजर है। उसके बाद Gradient Colours थे, मैंने कहा चलो वो भी ट्राई करके देख लूँ अगर अच्छा लगता है, लेकिन
तो ग्रेडियंट में से ऑरेंज कलर सिलेक्ट किया है मैंने।
और अगर आप अब सारा थंबनेल बन गया है तो आप इसको सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन नज़र आ रही होगी आपको येलो सर्कल में, यहाँ से आपने सेव करना है इसको, ठीक है। क्लिक करेंगे इस पे और इसकी दो ऑप्शंस नज़र आएंगी आपको, save as project या save as image. Save as project जो है वो pixellab एप्लीकेशन में ही सेव होगा और सेव एज इमेज आपकी gallery में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप save as project पे क्लिक करें और अपनी जो आपने ये एक तरह की फ़ाइल बन जाएगी आपकी, आप उसका नाम सिलेक्ट करें, ठीक है। तो जो भी नाम आपने सिलेक्ट करना है उसके बाद ओके करें और उसको सेव हो जाएगा वो। आप
जब फाइल बन जाए तो थ्री डॉट पे क्लिक करें।
एक्सपोर्ट इमेज की ऑप्शन आपको शो होगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन चार ऑप्शंस आ जाएंगी। अब यहाँ पे कस्टम लिखा हुआ है, अब इस पे ये छोटा सा एक एरो है, यहाँ क्लिक करेंगे और अल्ट्रा वाली ऑप्शन जो है ना आपने सिलेक्ट करनी है ताकि आपका इमेज अच्छी क्वालिटी में सेव हो। ये देखें अब अल्ट्रा पे सेव हो गया है। उसके बाद जो है गैलरी में देखना है कि आपका इमेज जो है कैसे सेव करना है। फिर वही प्रोसीजर है, उस पर क्लिक करेंगे और उसको अल्ट्रा पे सेव करेंगे। ठीक है, इमेज जो है ना वो सेव हो गया। ये देखें रेड सर्कल में आपको नज़र आ रहा है। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करें और ऑटो सेव पे देखना है आपको, रिकवर करना है अगर, तो आप देखें कि आपके ये सारे इमेज जो आपने सेव किए हुए हैं ना, ये यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब इस पहले वाले पे क्लिक करेंगे तो आपको शो हो जाएगा कि वो सेव है। ठीक है, अब फ़ाइल देखनी है कि जो फ़ाइल बना के सेव की थी तो वो इस पे यहाँ पे फ़ाइल का नाम होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको नज़र आ जाएगी। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अपना ख्याल रखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें,
शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।